नमस्कार दोस्तों, RV NEWS LIVE में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं जिला देवरिया उत्तर प्रदेश से संवाददाता शाह आलम की ग्राउंडरिपोर्ट। चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें, लाइक करें। हमारे संवाददाता शाह आलम ने ग्राउंडरिपोर्ट में युवा पीढ़ी से किए चर्चा। युवाओं का कहना है कि सरकार किसी का भी हो, हमें तो रोजगार, विकास, नौकरी और अच्छी सरकार चाहिए जो युवाओं के बारे में सोचे। युवाओं का एज निकलता जा रहा है लेकिन नौकरी कहीं नहीं है। देखिए पूरा रिपोर्ट।
नमस्कार, RV NEWS LIVE में आपका स्वागत है। आज हम उत्तर प्रदेश के जनपद देवरिया के रामपुर विधानसभा क्षेत्र में आए हुए हैं। अ, विधानसभा क्षेत्र के खुखुंदू क्षेत्र में आए हुए हैं और अ, आइए जानते हैं युवाओं से कि कौन होगा यूपी का राजा, यूपी का मुख्यमंत्री कौन होगा। युवाओं के पास चलते हैं और युवाओं से जानना चाहते हैं कि आखिर यूपी का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। सीधे युवाओं के पास चलते हैं। अगला अ, यूपी का राजा कौन होगा, इसके दृष्टिगत मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। क्या है आपकी राय?
राजा कोई भी हो, हम लोग को रोज़गार चाहिए सर।
सर आपका नाम?
दीपक यादव।
जी, मेरा मुद्दा ये है कि अगला मुख्यमंत्री कौन होगा यूपी का?
अगला मुख्यमंत्री देखिए कोई भी हो, लड़के बच्चे यहाँ से बहुत मेहनत करते हैं सब, सुबह चार बजे जाते हैं सब, दौड़ते हैं सब, अपना व्यायाम करते हैं सब, डिफेंस की नौकरी के लिए, आर्मी की नौकरी के लिए यहाँ बहुत सारे लड़के दीवाने हैं सब, आर्मी देश के लिए जज्बा है, कुछ कर दिखाना चाहते हैं सब, पर सरकार और भर्ती बोर्ड बहुत परेशान है लड़के सब। मैं आग्रह करना चाहता हूँ कि जल्द से जल्द भर्ती निकाली जाए और जो भी लड़के तमाम लाखों करोड़ों लड़के ओवरेज हो गए हैं लोग, उनको उम्र में छूट दी जाए। बस यही आग्रह है लड़कों को, ये कहीं किससे कहीं कुछ लायक नहीं होगा, भर्ती एकदम नहीं आ रही है, लड़के एकदम ओवर हो जा रहे हो रहे हैं लोग, बर्बाद हो रहे हैं इन सबों की लाइफ। बस भर्ती आए, रोजगार चाहिए, सरकार किसी की भी हो, चाहे अखिलेश की हो चाहे योगी की हो, सरकार किसी की भी हो, रोजगार लड़कों को दे, शिक्षा रोजगार चाहिए बस हमको।
क्या लगता है आपको, अ, सपा की सरकार आएगी या फिर फिर से योगी स- की सरकार आएगी फिर से?
देखिए, जो रोजगार देगा युवाओं को, रोजगार जो देगा उसकी सरकार आएगी। इस बार परिवर्तन होकर रहेगा।
तो क्या माननीय योगी जी की सरकार अ, सही नहीं थी क्या?
देखिए, योगी जी की सरकार रहती तो क्यों हम लोग तीन साल वैसे रहते? योगी जी की सरकार के तो तीन साल हम लोग बर्बाद हो गए। योगी जी की सरकार रही तभी तो तीन साल बर्बाद हो गए। भर्ती बोर्ड में अनुमति नहीं मिली तो भर्ती नहीं आई। आखिर में चुनाव कराया जा रहा है, भर्ती क्यों नहीं आई? ये लोग चाहते तो नवंबर अक्टूबर में फार्म भरवाए हैं, चाहते तो नवंबर दिसंबर में भर्ती करा लिए रहते। तमाम लाखों करोड़ों भीड़ लगा कर रैली कराई जा रही है, भर्ती नहीं हो रही है। क्यों नहीं भर्ती हो रही है बताइए, क्यों नहीं भर्ती हो रही है?
सर आपका नाम क्या है?
बलराम गाेंड।
सर, मेरा मुद्दा ये है कि आने वाले जो विधानसभा चुनाव हो रहा है इसमें यूपी का राजा कौन होगा?
हम तो सर सपावादी हैं और अखिलेश को चाहते हैं।
जी धन्यवाद सर आपका। आइए और कुछ युवाओं से भी बात करते हैं, सीधे चलते हैं युवाओं के पास। सर आपका नाम क्या है?
मेरा नाम श्रीराम यादव है।
सर मेरा मुद्दा ये है कि आने वाले जो विधानसभा चुनाव हो रहा है यूपी का राजा कौन होगा, किसके सर सजेगा ताज?
देख देखिए सरकार किसी का वो ही हो, हमें रोज़गार चाहिए, हमें रोज़गार से मतलब है, हमें सरकार से मतलब नहीं।
सर आपका नाम क्या है?
सोनू चौहान।
सर मेरा मुद्दा ये है कि आने वाले जो मुख्यमंत्री का जो चुनाव हो रहा है, विधानसभा का चुनाव हो रहा है, तो इसमें यूपी का राजा कौन होगा, किसके सर सजेगा ताज, ये हम आपसे जानना चाहते हैं।
सर अब की राज्य में कुछ परिवर्तन होना चाहिए सपा सरकार।
सर आपका नाम क्या है?
चंदू कुमार।
सर मेरा अ, सवाल ये है कि आने वाले समय में अ, किसकी सरकार आएगी?
अखिलेश भैया।
तो देखा आपने युवाओं की सोच क्या है, ठीक है। और RV NEWS LIVE से मैं शाह आलम खान।